प्यारे दोस्तों नमस्कार देरे नए यूट्यूब शेडल लाइफ इन विलेज वित असीत खानोंगों में आपका तहे दिल से स्वागत करता हूँ आज बचा हुआ लहसुन धन्यां मेती मूली लगाने के लिए हम किजन गार्डन में फिर से आगए हैं दोस्तों आज लहसुन लगाने का कारिय पूरा हो जाएगा इसके पहले के वीडियो में मैं गार्लिक के दैनिक जीवन में उप्योग के बारे में और इसके आउसदिय प्रियोग के बारे में बहुत कुछ बता चुका हूँ यह लेसून गारलिक एक कामन मसाला है जिससे हम सभी लोग प्रती दिन अपने घरों में दैनिक उप्योगें काम में लाते हैं यह बहुत ही प्रचलित और उप्योगी मसाला है तो इसके बारे में ज़्यादा है क्या बोलूँ दोस्तो एक निविदन में करना चाहता हूँ आप लोगों से एक छोटा सा निविदन है आप सब जानते हैं वीडियो बनाने में रहोत नहनत लगता है तो यदि अभी तक आप मेरा चेनल सब्सक्राइब नहीं किये हैं या पहली बार मेरा वीडियो देख रहे हैं तो कृपिया चेनल को एक बात जरूर सब्सक्राइब कर लिजिएगा बड़ी महरबानिक होगी और अजन्य सोशल मेडिया गुरूप में अपने दोस्तों को शेयर कीजिएगा विजिए हमेशा आपका प्यार और आपका सपोर्ट विजदा रहा है आदे भी विलता रहेदा इस किलिन में आप लोग बहुत बहुत शुक्रिया अदा करता हूं तो उसको लैसुन खादे के फाइदे आप सब जानते हैं हम सभी के घर में जुरूप लोग शोटी मोटी कई बिमारियों में लैसुन का उप्यूब और सधी के तरों पर करते हैं फिर भी लैसुन हम आर्गतिक रूप से उगाने का प्रयास कर देता कि हम इसका उप्यूब घर में सोयम के खाने के लिए कर सकें नैसुम से सबसे बहतरी इन सबसे बड़ा जो कारी है वो लोगों के इमुनित पावर को इम्म्यून सिस्टम को बढ़ाने में सहीव करता है और सिर्दे समंधी रूब में भी इसका खुद प्यूब किया जाता है मैं अपने एक दादा जी को जानता हूँ जब मैं बहुत छोटा था तो उन्हें उम्मर उनकी बहुत थी उनको सांस की विमारी थी तो वो लहसुन को आग में भुजभुज़ कर खाते थे और हमारे पुछले पर बताते थे कि इससे सांस के रोग में काफी आरान मिज़ता है दोस्तों उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको बहुत पसंद आया होगा यदि वेरा प्रयास वीडियो आपको पसंद आ रहा है तो कृपिया मेरे चेनल को सबस्क्राइब करना बद बिलेगा और यहां तक वीडियो देखते के लिए तहरे दिल से मैं आप सभी को धरनिवाद अदा करता हूँ शुक्रिया करता हूँ आज के लिए बस इतना ही किर मिलते हैं नेक्स वीडियो में तब तक के लिए आप सद खुस रहें आनंद से रहें मुश्कुराते रहें अपना और अपनों का ख्याल रखें शुक्रिया दोसको शुक्रिया अपने फ्तेहत का ध्यान रखें और समय मिले तो आप अपने शहर के आसपाफ के गाउं में कभी-कभी भिजित भी करें बहुत आनंद आता है गाउं का रहन सहन यहांगे संसकार यहांगे 30 तेवार में बहुत आनंद आता है तो अगर आपको मौका लगे तो ज़रूर आप गाउं का भ्हमने की जिए वरना जो मुझे जानते हैं मेरे पास आए मैं आपको गाउं का अनुफ्त उठाने में मदद करूँ में शुक्रिया